Welcome engineers, आज हम UPPCL JE civil engineering के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे। ये इसका पार्ट थर्टीन है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। ये क्वेश्चन आपके SSC JE, UPSSSC JE व मेट्रो जेई के लिए भी ज़रूरी हैं। तो पहला क्वेश्चन है, the main gas liberated from an anaerobic sludge disaster is. यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके एनारोबिक स्लज डिजास्टर से फ्री होने वाली मेन गैस कौन सी है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, ammonia, carbon dioxide, carbon monoxide या फिर मीथेन। आपके एनारोबिक स्लज डिजास्टर से फ्री होने वाली मेन गैस है मीथेन। ऑप्शन डी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, disposal of sewage in large cities is done in. इस क्वेश्चन में पूछा है कि बड़े शहरों में सीवेज का डिस्पोजल जो है किस में किया जाता है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इरिगेशन में करते हैं, डिल्यूएशन में करते हैं, ऑक्सीडेशन में करते हैं या फिर प्यूट्रीफैक्शन में करते हैं। तो बड़े शहरों में सीवेज का डिस्पोजल करते हैं डिल्यूएशन में। ऑप्शन बी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, which property of a soil permits the seepage of water through its interconnecting voids. Soil का वह गुण जिसके कारण रंध्रों में से पानी रिसता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, कैपिलरिटी कहते हैं, परमेबिलिटी कहते हैं, कंसोलिडेशन कहते हैं या फिर पोरोसिटी कहते हैं। आपका ऑप्शन भी राइट रहेगा, इसे कहते हैं परमेबिलिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for laminar flow conditions in saturated soil the rate of percolation is dash the hydraulic gradient. यहाँ पर पूछा है कि आपकी सैचुरेटेड सॉइल में लेमिनार फ्लो के लिए जो रिसाव की दर होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के क्या होती है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, या फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्क्वायर के, या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है स्क्वायर के। आपका ऑप्शन ए राइट रहेगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अगला क्वेश्चन आपका सर्वे इंजीनियरिंग से है। Which of the following statement is not correct. यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दे रखी हैं और आपसे पूछा है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है आपकी गलत है। आपका ऑप्शन ए दे रखा है, a trough compass is an accessory to a plane table. आपका जो ट्रफ कंपास है वो एक प्लेन टेबल का जो है एसेसरी है। ऑप्शन बी दे रखा है, a surveyor compass has two sight vane. जो आपका सर्वेयर कंपास होता है उसमें दो साइट वेन होती हैं। ऑप्शन सी आपका दे रखा है, in a prismatic compass the graduation of the aluminium disc rotate and the index remain stationary. आपका जो प्रिज्मेटिक कंपास होता है उसमें एल्यूमिनियम डिस्क के जो ग्रेजुएशन होते हैं वो घूमते हैं और इंडेक्स जो है वो स्थिर रहते हैं। ऑप्शन नंबर डी है आपका, a prismatic compass has an object vane and eye vane. आपके प्रिज्मेटिक कंपास में एक ऑब्जेक्ट वेन होता है और एक आई वेन होता है। आपका ऑप्शन बी, सी और डी ये तीनों राइट हैं और आपका जो ऑप्शन ए है ये आपका गलत होगा। अगला क्वेश्चन भी आपका सर्वे इंजीनियरिंग से है। Which of the figure represent the correct graduation in a surveyor compass. यहाँ पर नीचे आपको फिगर दे रखे हैं और आपसे पूछा है कौन सा जो है आपके सर्वेयर कंपास के फिगर को जो है अच्छे से रिप्रेजेंट करता है। आपका ऑप्शन बी जो है वो राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, height of collimation method is dash and dash labour is required as compare to rise and fall method. यहाँ पर आपसे पूछा है आपके राइज एंड फॉल मेथड की कंपेयर में हाइट ऑफ कोलिमेशन मेथड क्या है और उसमें लेबर की आवश्यकता होती है।
तो आपका ऑप्शन बी राइट रहेगा। कॉलिमेशन मेथड जो है आपका एक रैपिड है और उसमें कम लेबर की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following method are used for location the plane table station. नीचे आपको कुछ पॉइंट दे रखे हैं और पूछा है कि प्लेन टेबल स्टेशन को फिक्स करने के लिए किस मेथड का यूज करते हैं। रेडिएशन मेथड का, ट्रांसवर्सिंग मेथड का, इंटरसेक्शन मेथड का या फिर रिसेक्शन मेथड का। आपका ऑप्शन ए राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, in the given figure which nature of fluid is represented by curve A. यहाँ पर आपको एक फिगर दे रखा है और आपसे पूछा है कि दिए गए फिगर के फ्लो में जो है किस नेचर को जो है कर्व ए जो है रिप्रेजेंट करता है। तो आपका कर्व ए जो है वो रिप्रेजेंट करता है आइडियल बिंघम प्लास्टिक को। ऑप्शन डी आपका राइट रहेगा। Where the flow in a open channel is generally varied the flow is said to be. यहाँ पर पूछा है कि आपके ओपन चैनल में फ्लो जो होता है वो धीरे-धीरे बदलता है, इस फ्लो को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं steady non uniform flow. Option B आपका राइट रहेगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, when a spring is cut into two part then for every individual part the stiffness become. यहाँ पर पूछा है जब किसी स्प्रिंग को दो बराबर भाग में बांटा जाता है तो उसके हर भाग में स्टिफनेस जो है वो क्या होगा। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, सेम होगा, डबल होगा, हाफ होगा या फिर फोर टाइम्स होगा। तो आपका स्टिफनेस जो है वो होगा डबल। ऑप्शन बी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, for accurate flow measurement in open channels an arrangement for aeration under the nappe is necessary when the weir used it. यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके ओपन चैनल में एक्यूरेट फ्लो मेजरमेंट करने के लिए नेपी के अंतर्गत एरिएशन के लिए जो है अरेंजमेंट की ज़रूरत होती है जब आपका जो है वियर किस टाइप का होता है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, कॉन्ट्रैक्टेड रेक्टेंगुलर होता है या ट्रेंगुलर होता है या सबमर्ज्ड कॉन्ट्रैक्टेड रेक्टेंगुलर होता है या फिर सप्रेस्ड रेक्टेंगुलर होता है। आपका ऑप्शन सी राइट रहेगा, सबमर्ज्ड कॉन्ट्रैक्टेड रेक्टेंगुलर। अगला क्वेश्चन है आपका, जो आपकी I S C U दो एम एम वाली होती है उसके संदर्भ में कुछ पॉइंट दे रखे हैं। उसका हर होल जो होता है वो दो एम एम डाया का होता है, या फिर आपके प्रति एक सेंटीमीटर में केवल दो होल होंगे, या फिर केवल दो होल होंगे, या फिर आपके प्रत्येक होल जो है दो एम एम का जो है वर्गाकार आकार का होगा। तो आपकी I S C जो होती है दो एम एम वाली, आपका ऑप्शन डी राइट रहेगा, प्रत्येक होल जो है उसका दो एम एम वर्गाकार आकार का होगा। अगला क्वेश्चन है, what does the high C O D और B O D ratio of an organic pollutant represent. यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके ऑर्गेनिक पोल्यूशन में हाई सी ओ डी और बी ओ डी जो है रेशियो वो किसको रिप्रेजेंट करता है। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, presence of toxic material in the pollutant, आपके प्रदूषण में जो है टॉक्सिक मटेरियल प्रेजेंट हैं, या फिर presence of free oxygen for aerobic decomposition, या फिर आपके एरोबिक डिकम्पोजिशन के लिए फ्री ऑक्सीजन रिप्रेजेंट है, या फिर high biodegradability of the pollutant, या फिर low biodegradability of the pollutant. तो आपका ऑप्शन डी राइट रहेगा। फिर आपका लास्ट क्वेश्चन है, if the efficiency of BOD removal of first stage and second stage trickling filters are each 65% then what is overall BOD removal efficiency of these filters. यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आपकी पहली और दूसरी स्टेज में ट्रिकलिंग फिल्टर की जो है बीओडी हटाने की क्षमता 65% है, तो आपके ट्रिकलिंग फिल्टर की बीओडी हटाने की पूरी क्षमता क्या होगी। आपका ऑप्शन ए राइट रहेगा।
तो आज हमने UPPCL JE civil engineering के प्रीवियस का पार्ट जो है थर्टीन कंप्लीट कर लिया है। बाकी के पार्ट्स अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।